Delhi में नई Recruitment आई है, बिल्कुल परमानेंट वैकेंसियां हैं, government jobs आ गई हैं। ऑनलाइन आपको इनके लिए आवेदन करना होगा और पूरे भारत से कोई भी कैंडिडेट किसी भी राज्य से इन पदों के लिए आवेदन कर सकता है। 7 फरवरी 2020 से ऑनलाइन एप्लीकेशन का प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। Official Website पे इसका शॉर्ट और डिटेल्ड दोनों नोटिफिकेशन जारी कर दिए गए हैं। तो ठीक है, इस Recruitment से जुड़ी हुई सारी जानकारी बिल्कुल विस्तार से इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे। आप वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक जरूर से जरूर देखें और लेटेस्ट गवर्नमेंट Recruitment की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए हमारे इस यूट्यूब चैनल को भी जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो ठीक है दोस्तों, सबसे पहले देखेंगे इसकी Official Website और Official Website पे कहाँ नोटिफिकेशन अवेलेबल है और फिर उस डिटेल्ड नोटिफिकेशन के माध्यम से सारी इंफॉर्मेशन। ये देखिए Official Website Delhi district courts dot N I C dot in, Delhi district courts की तरफ से ये बड़ी Recruitment आई हुई है। Official Website आपने देख ली है। Official Website पे Recruitment का सेक्शन है, जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे इस तरह से ये पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। ये Group C की वैकेंसियां आई हुई हैं 2021 के लिए, सबसे ऊपर आपको ये नोटिफिकेशन मिल जाएगा। जैसे ही आप इस नोटिफिकेशन पे क्लिक करेंगे इस तरह से ये डाउनलोड हो जाएगा। सबसे पहले वैकेंसियों की डिटेल दी गई है, उसके बाद पीडब्ल्यूडी कैटेगरीज के लिए जो वैकेंसियां रिजर्व हैं उनकी इंफॉर्मेशन दी गई है, एप्लीकेशन फीस दी गई है, क्या एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है, नेशनलिटी, एज लिमिट, कैटेगरी के अकॉर्डिंग अपर एज लिमिट में छूट, तो सारी जानकारी बिल्कुल विस्तार से यहाँ प्रोवाइड कराई गई है। तो एक एक करके देख लेते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे वैकेंसियों की detail. Office of the Principal District and Session जज HQs Delhi vacancy notice. वैकेंसियां इस प्रकार से हैं। Peon Orderly Dak Peon की जो वैकेंसियां हैं वो हैं 276, कैटेगरी के अकॉर्डिंग देखिए अनरिजर्व्ड 111, ईडब्ल्यूएस 28, एससी 41, एसटी 21 और ओबीसी की 75 वैकेंसियां, पीडब्ल्यूडी की 11, एक्स सर्विसमैन की 28। Peon Orderly Dak Peon की यहाँ 4 वैकेंसियां हैं, कहाँ अलग अलग लोकेशन के लिए हैं। ये देखिए जो ऊपर वाली है वो है in the office of Principal District and Session जज Delhi, और उसके बाद की है in the office of Principal जज फैमिली कोर्ट्स Delhi. उसके बाद Chowkidar की वैकेंसियां हैं in the office of Principal District and Session जज Delhi, टोटल 33 वैकेंसियां हैं। Sweeper Safai Karamchari के टोटल 23 वैकेंसियां हैं। Process Server 74 वैकेंसियां हैं, ये आप ड्राइवर भी इनको बोल सकते हैं, और यही पोस्ट 7, तो टोटल ये वैकेंसियां हैं, 417 हैं टोटल अगर आप इनका करेंगे। इसके बाद इनकी बाकी की डिटेल्स देख लेते हैं। ये देखिए एप्लीकेशन फीस 500 रुपये निर्धारित की गई है in case of unreserved OBC category के कैंडिडेट्स, और 250 रुपये एप्लीकेशन फीस है for reserved category that is SC, ST, PWD, ईडब्ल्यूएस और एक्स सर्विसमैन। तो ये एप्लीकेशन फीस यहाँ निर्धारित की गई है, कैटेगरी के अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं। Official website Delhi district courts dot N I C dot in. वो शॉर्ट नोटिफिकेशन था यहाँ तक जो था, और ये डिटेल्ड नोटिफिकेशन है यहाँ पे जो दिया गया है। तो यहाँ सारी जानकारी दी गई है, एप्लीकेशन फीस दोबारा से यहाँ बता दी गई है। और जहाँ तक इनके लिए एज लिमिट की बात है वो भी देख लेते हैं। मिनिमम 18, मैक्सिमम 27, अनरिजर्व्ड कैटेगरी के कैंडिडेट्स के लिए 1/1/2021 को कोई भी भारत का नागरिक इन पदों के लिए आवेदन कर सकता है। ये देखिए, एस सी एस टी के लिए अपर एज लिमिट 5 साल की, ओबीसी के लिए 3 साल की, पीडब्ल्यूडी के लिए 10 साल की, पीडब्ल्यूडी प्लस ओबीसी के लिए 13 साल की, पीडब्ल्यूडी प्लस एससी एसटी के लिए अपर एज लिमिट में 15 साल की छूट है। एक्स सर्विसमैन के लिए भी अपर एज लिमिट में यहाँ छूट दी गई है कैटेगरी के अकॉर्डिंग ही, और गवर्नमेंट एम्प्लॉयज के लिए भी यहाँ अपर एज लिमिट में छूट दी जा रही है, वो भी आप यहाँ से देख सकते हैं। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की जहाँ तक बात है, ए फाइव जो वैकेंसियाँ ए फाइव ए, ए फाइव बी और ए फाइव सी जो कि Peon, Dak Peon, Chowkidar, Sweeper और सफाई कर्मचारी की हैं, इनका जो सिलेक्शन होगा वो ऑब्जेक्टिव टाइप टेस्ट और इंटरव्यू के बेसिस पे होगा। टेंथ क्लास अगर आपने कर रखी है तो आप इन पदों के लिए आवेदन कर सकते हैं। Process Server की जो ए सिक्स है पोस्ट कोड, इनके लिए ऑब्जेक्टिव टाइप आपका टेस्ट होगा, उसके बाद ड्राइविंग टेस्ट आपका लिया जाएगा और उसके बाद इंटरव्यू कंडक्ट कराया जाएगा। इनके लिए टेंथ आपने कर रखी हो और आपके पास L M V light motor vehicle का ड्राइविंग लाइसेंस भी होना चाहिए। तो यहाँ से आप देख सकते हैं। एप्लीकेशन फीस आप नेट बैंकिंग, डेबिट कार्ड या यूपीआई के माध्यम से जमा करा सकते हैं। जहां तक इंपॉर्टेंट डेट्स की बात है, start date of online application 7 फरवरी 2021 प्रातः 10 बजे से ऑनलाइन एप्लीकेशन का प्रोसेस शुरू हो जाएगा और इसी समय 7 तारीख प्रातः 10 बजे से ही आप इनके लिए एप्लीकेशन फीस भी जमा करा सकते हैं। और आवेदन करने की अंतिम तिथि है 21 फरवरी 2021 शाम 5 बजे तक। और जो टेस्ट वगैरह या ड्राइविंग टेस्ट या जो इंटरव्यू होंगे उनकी डेट बाद में अनाउंस कर दी जाएगी Official Website पे ही। और जो एग्जाम के सेंटर हैं वो सिर्फ Delhi एनसीआर में ही होंगे, NCT of Delhi and NCR में ही, तो आप देख लीजिएगा। तो ठीक है दोस्तों, मेन मेन सारी जानकारी इस Recruitment से जुड़ी हुई बिल्कुल विस्तार से आपके साथ इस वीडियो में हमने शेयर की है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप भी इसे लाइक और शेयर करें। तो ठीक है, फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।